सो दोस्तों यार OnePlus की तरफ से एक और नया तगड़ा स्मार्टफोन बहुत ही जल्द इंडियन मार्केट में दस्तक देने वाला है। वैसे दोस्तों ये जो स्मार्टफोन है ये ऑलरेडी चाइना में तो लॉन्च किया जा चुका है, लेकिन इंडियन मार्केट के लिए दोस्तों ये स्मार्टफोन अब बहुत ही जल्द आने वाला है। दोस्तों स्मार्टफोन का नाम है OnePlus Ace Racing Edition, जो कि चाइना में लॉन्च किया गया था। वही स्मार्टफोन हमें इंडिया में as a OnePlus 10R Lite के नाम से देखने को मिलने वाला है। और ये स्मार्टफोन आपको कैसा देखने को मिलता है, स्मार्टफोन की क्या specifications हैं, साथ ही साथ ये स्मार्टफोन कब तक इंडिया में लॉन्च किया जा सकता है और स्मार्टफोन की क्या प्राइसिंग होने वाली है, इन सभी के बारे में तो हम बात करेंगे ही। साथ ही में हम ये भी जानेंगे कि क्या आपको स्मार्टफोन के लिए वेट करना चाहिए या फिर आपको किसी और स्मार्टफोन की तरफ देखना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है राम और Gadgets news Hindi पे आप सभी का स्वागत है। तो भाई चलिए हमेशा की तरह सबसे पहले बात कर लेते हैं फ़ोन की डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो ये फ़ोन आपको मिलता है फुल्ली ग्लास बिल्ड पर, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। ग्लास बिल्ड पर बना होगा स्मार्टफोन, जहां पर आपको फ्रंट और बैक दोनों ही तरफ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिल जाएगा। भाई बिल्ड क्वालिटी आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छी मिलने वाली है, उसमें तो कोई खास दिक्कत नहीं आएगी। डिज़ाइन की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो स्मार्टफोन है ये आपको कैसा देखने को मिलता है। अगर ध्यान से देखा जाए भाई तो यहाँ पर Oppo Reno 8 और 8 Pro जैसा कुछ डिज़ाइन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बैक साइड में आपको यहाँ पर रेक्टेंगुलर शेप के साथ में मिलते हैं तीन कैमरा, साथ ही में एलईडी फ्लैश आपको देखने को मिलता है। नीचे की तरफ आपको OnePlus का लोगो भी मिल जाएगा। और वहीं पर अगर हम सामने की बात करें तो सामने आपको यहाँ पर टॉप लेफ्ट में punch hole cutout selfie camera देखने को मिल जाता है। चिन और बेजल्स काफ़ी पतले पतले दिए गए हैं, तो ओवरऑल फ़ोन का जो लुक है भाई वो भी काफ़ी अच्छा है और बिल्ड क्वालिटी भी आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से आपको यहाँ पर कोई भी शिकायत नहीं आएगी। रही बात कलर ऑप्शंस की, तो भाई ब्लू कलर तो OnePlus की तरफ से हमेशा ही देखने को मिलता है और इसके अलावा आपको यहाँ पर ब्लैक कलर का भी एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। लेकिन भाई ये तो हुई फॉर्मल हाई हेलो। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं स्मार्टफोन का चेहरा दोस्तों यहाँ पर क्या कुछ नया लेकर के आया है। तो इस फोन में आपको मिलती है 6.59 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली I P S L C D display. जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, I P S L C D display इस फोन के अंदर होने वाली है। साथ ही में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन आपको मिल जाएगा। ट्वेंटी टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो और लगभग four zero one P P I density का आपको यहाँ पर सपोर्ट मिल जाएगा। इन सभी के अलावा वाइड वाइन एल वन का सर्टिफिकेशन आपको यहाँ पर मिलने वाला है, एच डी आर टेन का सर्टिफिकेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर हम बात करें फ़ोन को आउटडोर में इस्तेमाल करने की, तो आपको यहाँ पर मैक्सिमम 600 नीट्स की ब्राइटनेस भी देखने को मिल जाएगी। तो भाई इंडोर हो या फिर आउटडोर, आपको फ़ोन इस्तेमाल करने में कोई शिकायत नहीं आने वाली है।
और गेमिंग की बात करें तो आप 120 हर्ट्ज तक की हाई रिफ्रेश रेट और 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट का आपको यहाँ पर सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। यार आप लोगों के मन में अब ये सवाल आ रहे होंगे, यार आईपीएस पैनल दिया गया है, तो गाइस यार ऐसा नहीं होता कि सभी आईपीएस पैनल ख़राब होते हैं, आईपीएस पैनल की क्वालिटी भी अलग-अलग आती है। तो यहाँ पर आपको बेहतर क्वालिटी की आईपीएस डिस्प्ले दी गई है और ओवरऑल देखा जाए तो कंटेंट वॉचिंग से लेकर के गेमिंग तक आपको यहाँ पर कहीं भी कोई शिकायत नहीं आने वाली है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों यहाँ पर आपको चेहरा काफ़ी अच्छा दिया गया है। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करें फ़ोन की बड़ी बड़ी आंखों के बारे में, तो दोस्तों इस फ़ोन के बैक साइड में लगी हुई है तीन तीन आंखें। पर मेन सेंसर लगा हुआ है 64 मेगापिक्सल का और दोस्तों ये आता है एफ वन पॉइंट सेवन अपर्चर के साथ में, तो लो लाइट में फोटोज़ भी काफ़ी अच्छी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। साथ ही में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस दिया गया है, 2 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर मैक्रो सेंसर मिल जाता है। सामने की बात करें तो सामने आपको मिल जाता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी स्नैपर। तो कैमरा सेटअप उतना ज़्यादा तो अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पर इमेज क्वालिटी अच्छी मिल जाएगी। रही बात वीडियो आउटपुट की, तो दोस्तों आप यहाँ पर मैक्सिमम अल्ट्रा एच डी तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं बैक कैमरा से अप टू 30 एफ पी एस और फ्रंट कैमरा से आपको यहाँ पर फुल एच डी की वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाएगा अप टू 30 एफ पी एस। और अच्छी बात यह है कि फ्रंट और बैक दोनों ही तरफ आपको यहाँ पर ई आई एस का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। तो भाई ओवरऑल देखा जाए तो कैमरा उतना ज़्यादा खास तो नहीं है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पर कोई खास दिक्कत नहीं आने वाली। हाँ तो भाई चेहरा और आंखें तो हमने देख ली, चलिए थोड़ा सा और ऊपर चलते हैं और बात करते हैं फ़ोन के ब्रेन के बारे में। तो दोस्तों इस फ़ोन के अंदर आपको मिलने वाला है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 8100 मैक्स चिपसेट। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल चिपसेट है, 5 नैनोमीटर की फैब्रिकेशन पर बना हुआ है, तो हीटिंग वगैरह तो वैसे ही काफ़ी कम आती है। और इसके अलावा इस फ़ोन के अंदर आपको लिक्विड कूलिंग चैम्बर भी मिल जाएगा, तो भाई हीटिंग तो आप यहाँ पर भूल ही जाइए। लेकिन जहाँ तक बात है परफॉर्मेंस की दोस्तों, तो उसके लिए हमें थोड़ी सी और डिटेल में बात करना होगा। तो दोस्तों ये चिपसेट बना हुआ है 64 बिट के आर्किटेक्चर पर, जहां पर आपको मिलते हैं टोटल 8 कोर, जिसमें से पहले 4 कोर आपको मिलते हैं हाई परफॉर्मेंस टास्क को मैनेज करने के लिए, और ये चारों के चारों कोर आपको मिलते हैं 2.85 गीगाहर्ट्ज़ पर कोर्टेक्स ए सेवेंटी एट के। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बढ़िया कोर्स दिए गए हैं। बाकी के 4 कोर आपको मीडियम टास्क और पावर एफिशिएंसी को मैनेज करने के लिए दिए गए हैं 2.0 गीगाहर्ट्ज़ पर कोर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव के। तो भाई डेली परफॉर्मेंस तो आपको यहाँ पर बटरी स्मूथ मिलने वाली है, वहाँ पर आपको कोई शिकायत नहीं आएगी। गेमिंग की बात कर ले तो गेमिंग के लिए आपको मिलता है आम वाली जी सिक्स टेन एम सी सिक्स का 6 कोर का जी पी यू, जो कि आपको यहाँ पर गेमिंग तो अच्छी कराएगा ही, साथ ही साथ आपको यहाँ पर वीडियो एडिटिंग और रेंडरिंग जैसे टास्क में भी कोई शिकायत नहीं आने वाली है।
सो ओवरऑल दोस्तों फ़ोन का जो ब्रेन है वो तो यहाँ पर सुपर पावरफुल निकला, लेकिन दोस्तों सिर्फ ब्रेन से काम नहीं चलने वाला है, फ़ोन के हाथ और पैर कितने ज़्यादा एक्टिव हैं इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों इस फ़ोन के अंदर आपको मिलने वाली है आठ और बारह जी बी की रैम, जहां पर रैम की क्वालिटी है L P D D R five. जी हाँ दोस्तों, एक फ्लैगशिप लेवल की रैम आपको यहाँ पर मिल जाएगी। साथ ही साथ 128 और टू फिफ्टी सिक्स जी बी की इनबिल्ट स्टोरेज का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा, जहाँ पर स्टोरेज की क्वालिटी है U F S three point one. भाई हमारा जो फ़ोन है ये पढ़ने और लिखने में भी काफ़ी होनहार निकला। पढ़ाई लिखाई के साथ साथ आपको यहाँ पर ऐप लोडिंग टाइम भी काफ़ी फास्ट दे देगा। तो ओवरऑल फ़ोन की जो परफॉर्मेंस है दोस्तों वो आपको यहाँ पर फ्लैगशिप लेवल यानी नेक्स्ट लेवल की मिलेगी, तो वहाँ पर आपको कोई भी खास दिक्कत नहीं आने वाली है। लेकिन इतनी मार धाड़ और साथ ही साथ भाग दौड़ के बाद यार ये थकेगा ज़रूर, और थकेगा तो इसे भूख ज़रूर लगेगी। तो दोस्तों इसकी भूख को मिटाने के लिए चलिए बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के पेट के बारे में। दोस्तों इस फ़ोन के अंदर आपको मिलने वाली है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी। हालांकि एल सी डी डिस्प्ले दी गई है, लेकिन उसके बावजूद दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको यहाँ पर एक दिन का बैकअप काफ़ी आराम से निकाल कर देगा। साथ ही में अगर आपने स्मार्टफोन की बैटरी को डिस्चार्ज भी कर दिया तो अप टू 67 वॉट की चार्जिंग का सपोर्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। चार्जर आपको बॉक्स के अंदर मिल जाएगा, चार्जिंग के लिए टाइप सी वाली पोर्ट मिल जाएगी। तो बैटरी मॉडल आपको यहाँ पर अच्छा दिया गया है, पेट से भी आपको यहाँ पर कोई शिकायत नहीं आने वाली है। और इतनी सारी बातों के बाद दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलने वाला है, फेस अनलॉक जैसे फीचर्स मिल जाएंगे, 3.5 एम एम का जैक इस फोन के अंदर आपको दिया गया है, तो ये अच्छी बात है। इन सभी के अलावा ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर्स का सपोर्ट होगा, तो ऑडियो क्वालिटी भाई OnePlus की काफ़ी अच्छी होती है, बैलेंस्ड होती है, तो आपको यहाँ पर कोई खास दिक्कत नहीं आने वाली। लेकिन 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 इस फ़ोन के अंदर आपको कोई भी कार्ड ऑप्शंस नहीं मिलेंगे, तो आपको यहाँ पर जो भी इंटरनल मेमोरी मिलने वाली है उसी से काम चलाना पड़ेगा। और साथ ही साथ आप यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक साथ में दो फाइव जी सिम लगा सकते हैं। तो अब समय हो चुका है फ़ोन की आत्मा के बारे में बात करने का। और गाइस इस फ़ोन के अंदर आपको मिलने वाला है लेटेस्ट एंड्रॉयड 12, तो ये अच्छी बात है। पर आपको मिलने वाला है ऑक्सीजन ओएस 12.1। और भाई ऑक्सीजन ओएस कैसा है ये हम सभी जानते हैं, कोई ब्लॉटवेयर ऐप नहीं, कोई ऐड नहीं। और जहां पर बात आती है परफॉर्मेंस की, तो सॉफ्टवेयर परफॉर्मेंस भी आपको यहां पर अच्छी मिल जाती है, उसमें भी आपको यहां पर कोई दिक्कत नहीं आने वाली। रही बात दोस्तों फ़ोन की लॉन्च डेट की, तो अभी तक स्मार्टफोन के लॉन्च डेट को तो कंफर्म नहीं किया गया है, लेकिन काफ़ी बड़े-बड़े लीक्स्टर्स का मानना यही है कि ये स्मार्टफोन हमें इंडिया में जून महीने के अंदर ही लॉन्च होता हुआ मिल जाएगा। रही बात दोस्तों स्मार्टफोन की प्राइसिंग की, आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी इनबिल्ट मेमोरी के साथ में ये स्मार्टफोन ऑलरेडी चाइना में लॉन्च किया गया है अराउंड तेईस हज़ार रुपये की प्राइस पर। लेकिन दोस्तों जैसा कि मैं आपको हमेशा बताता रहता हूं कि इंडियन प्राइसिंग हमेशा ही यहां पर थोड़ी सी ज़्यादा होती है। तो गाइस ऐसे में काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ये है कि ये जो स्मार्टफोन है ये हमें इंडिया में सत्ताईस से अट्ठाईस हज़ार रुपये की प्राइस पर लॉन्च होता हुआ मिल सकता है और थोड़े मोड़े बैंक ऑफर्स के बाद ये स्मार्टफोन आपको अराउंड पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास में देखने को मिल सकता है। और पच्चीस हज़ार रुपये के हिसाब से दोस्तों सुपर पावरफुल फ़ोन होने वाला है, काफ़ी तगड़ी गेमिंग आपको करा कर देगा, साथ ही में वीडियो एडिटिंग और रेंडरिंग जैसे टास्क को भी काफ़ी ईजिली मैनेज कर सकता है। और देखा जाए तो फ़ोन भी काफ़ी अच्छा है, अगर आप गेमिंग के लिए लेना चाहें तो डेफिनेटली आप इस फ़ोन का वेट कर सकते हैं। वैसे दोस्तों ये तो मेरा ओपिनियन है, आप सभी स्मार्टफोन को लेकर के क्या सोचते हैं वो मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद है आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं ऐसी एक और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।